Welcome to zero Se Genius Tak. आज की इस वीडियो Quiz test में हम आपसे पूछेंगे gk के मात्र 10 इंपॉर्टेंट सवालों को। देखते हैं आप इन 10 सवालों में कितने का सही आंसर कर पाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार की है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बहुदलीय। क्वेश्चन नंबर 2, पंचायतों की वित्तीय स्थिति की सिफारिश किससे की जाती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राज्यपाल से। क्वेश्चन नंबर 3, संविधान सभा के सदस्यों द्वारा संविधान पर कब हस्ताक्षर किया गया? मतलब अपनाया गया। आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 24 जनवरी 1950 को। क्वेश्चन नंबर 4, इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? ध्यान से देखिए, इंपॉर्टेंट है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संचालन समिति के अध्यक्ष के एम मुंशी नहीं बल्कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 5, संगृहीत का अर्थ क्या होता है? संग्रहित किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कोषाध्यक्ष को संग्रहित कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6, किसी संगठन के सदस्यों को किस आधार पर एकत्रित होने से वंचित किया जा सकता है? अभी तो कोरोना काल है, लेकिन आपको आंसर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देना है, तो आंसर सोचिए।
सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्र की एकता एवं संप्रभुता के आधार पर। क्वेश्चन नंबर सेवन, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, हाल ही में जारी विश्व बैंक की मानव पूंजी सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक सौ सोलहवा। क्वेश्चन नंबर एट, लार किसके पाचन में सहायक होता है? सही आंसर है option number B starch. Question number nine, शीतकाल में वर्षा और शुष्क ग्रीष्मकाल निम्न में से किस जलवायु प्रदेश की विशेषता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भूमध्य सागरीय। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? स्वतंत्र भारत का पहला कार्यक्रम था भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बावन में। और आपके लिए एक नया सवाल है, दक्षिण का कश्मीर किसे कहा जाता है? तो कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने मित्रजनों में शेयर जरूर करिए और आप चाहे तो आई बटन पर क्लिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।